गांदी सागर तालाप स्थीत खाऊ गल्ली के पास एक आरूपी ने फिर्यादी के गले से सोने की चैन निकाल कर भाक्या गरिश पेट पुलिस ने आरूपी को सेसे टीवी के मात्र से गिरफता क्या है गांदी सागर तालाप स्थीत खाऊ गल्ली के पास एक शातिर आरूपी ने शाम छे बजे के दोरान फिर्यादी की गले से सोने की चेन जटका मार कर निकाल ली जानकरी के अनुसार आरोपी गाली दे रहा था तो फिरियादी ने उसको टोका तो आरोपी ने फिरियादी की गले की चेन खीच कर भाग गया जिसके बाद फिरियादी रवारे ने गनेश पेट थाने में शिकायत दर्च कर आई बाद में गनिशपेट पुलिस ने घटना स्तर जाकर CCTV फूटेज खांगाल लिये और उसमें ये आरूपी पाया गया जिसके बाद आरूपी गनजीपेट निवासी सेक अजर को गिरबतार किया गया उसके पास से चाकू एवं दो तोले की सोने की चेन बरामती इससे पहले शहर के अलग अलग थानों में उसके खिलाप 392-325 आदे गुने दर्ज है बाइट कुम्रे पिया गनिशपेट थाना शहर का क्राइम भी कभी कम तो कभी जादा हो रहा है गनिशपेट पुली स्थाने से कैमरा परसन विरेंदर के साथ संजय मिरे इनबीसे निज नागपूर हाँ संड़े के दिन है छे बज़े करीबन जो रिपोर्टर है रोवारे ओ दत्तवाडे का रहने वाला है उसके दोस्त के साथ ओ खाओ गल्ले अभी जो उद्गाटन हुआ है और वहां पर ये गुमने के लिए आया था वहां पर ये जो आरूपी है ये मोबाइल पर किसी को गाली दे रहा था तब ये फिरिया दिन उसको बोला कि यहां गाली मत देना लड़किया अगर बैठी है तो ये उसके पास जाके कालर पकड़ा तब उसको चैन दिखे तो चैन चिन के भाग गया वैसा है वो पोली स्टेशन में रिपूट देने आया तो मैं तब यहां पर हाजर था तो डेबी स्कॉड और ये गाड़ी से उनको इमिजेट वहां पर खालो गली जो है वहां पर भेजा सिसिटी पुटेच चेक किये तो ये आरूपी जो है सेक अजहर ये जो चोरी करते समय में दिखा तो इमिजेट वैसा है उनको बताए कि वह कहां है तो उसको तलाश किये तो वह पोली स्टेशन कोतवाले के एरिया में मिला और वहां उसको पकड़ के लाए तो उसने बोला कि हाँ मैं चोरी याने उसकी चेन चेन लिया है तो उसका पिशेर लेके उससे अपने चाकू और दो तोले की जो चेन है उन्हें उससे बरामत की है और वो हमारे अभी तपास में है पिस्यार में है और हमारे डिसीपी साफ माकने कर सार इनके मारक दर्शन पर तपाच्चा लाए तो इसके आगे इसके उपर कुछ दूने वागे ना चले है हाँ वो क्रिमिनली है तीन से ब कुटवाली तैसिल और गनेश्वेट ये जूड़क्शन में उसके उपर अपेंसर एजिस्टर है